13 और 14 सितंबर को 9 से 5 बचे तक विक्री पोड़ेता बंद रहेगी राज़सरकार से जेश टी कम और कमिशन मड़ाने की पेट्रोल पंप मालिकों की मांग है अपनी मांगों को लेकर पेट्रोल पंप मालिक के रहेंगे हरताल पर यदि मांग नहीं मानी जाती है तो 15 सिदंबर से निश्यत करने हरताल पर जाएंगे पेट्रोल पंप मालिक राजस्थान पेट्रोलियम डीलर एसोसियेशन ने गोशना की है इसी के तहट शहर के पेट्रोल पंप डीलों का कहना है कि राजस्थान में पेट्रोल पंप पर वोट जो वेट लिया जा रहा है उसको कम करने के लिए हड़ताल की जा रही है उन्होंने कहा कि पुरी राजस्तान में सुबह नौ बजे से श्राम पांच बजे तक दो तीन तक तेरवा चौदर तारीक को हड़ताल रहेगी और अगर हमारी जो मुख्य मांगे उन्होंने कहा कि प्रदेश में हमसे जो वोट है जो वेट है वे सब लिया जा रहा है 20 प्रतिशत पेट्रोल पर 28 प्रतिशत डिजल पर लिया जा रहा है ऐसा है हमारे जो राजस्थान पेट्रोलियम एसिशेशन की और से गोशना की गई है कि जो राजस्थान में जो सबसे ज़्यादा वैट लिया जा रहा है उसको कम करने के लिए यह हड़ताल की जा रही है और 13 और 12 तारीक को हड़ताल है पूरे ही राजस्थान में सुबह नो बजे से और शाम को पांस तार बजे तकड़ताल है और उसके बाद अगर हमारी मांगे नहीं मानी गई तो फिर एनिश्था धड़ताल की जाएगी जिसकी मांगे यह हैं कि हमारे जो प्रदेश में हैं वो सबसे ज़्यादा वैट हमसे लिया जा रहा है हमसे क्या लिया जा रहा है कस्टूमरों से लिया जा रहा है 30% पे लिया जा रहा है 28% डीजल पे लिया जा रहा है जो पूरे देश में सबसे ज़्यादा वैट है मतलब इसमें हमारे जो बड़ोसी प्रदेश है जैसे हरियाना है उत्रप्रदेश है मद्यप्रदेश है वहां वेट बहुत कम होने की वज़े से हमारी सेल बहुत प्रभावित है तो हमारी ये मांग है कि ये वेट को और स्टेटों के बराब ही की जाए जिससे की हमारी सेल की बड़ोतरी होगा ये मुख मांग है और दूसरा जो हमारे डीलर क मिशन है वो 2017 के बाद उसमें कोई संशोदन नहीं हुआ भारत सरकार से हमारी मांगे कि उसको हमारा बढ़ाया जाए जिससे हमारे पंपों की इस्तेटी ठीप हो मेरा नाम शिरिनियो आज मेना है ताब दे फिलिंग स्टेशन का मैं टीलर हूँ डिस्टिबूटर एस्टिशेशन की कोई अरताल के बारे मुनों नहीं ले लिया है उनकी कोई आपसी सरकार से कोई मांग है कि जो बात चर्चा से समाधान हो जाए उससे बड़ी कोई बात नहीं है दो दिन का आप लोगों की जो अरताल रहेगी इनकी उससे हमारे ब्यापार पर और राम जन पर बारी असर पड़ेगा डीजल और पेट्रोल नहीं मिलेगा तो ट्रांस्पोर्टिशन प्रशर पड़ेगा चीजे सही सही समय पर नहीं पहुच पाएगी जिससे आम मुभोकता को परिशानी होगी और अरताल का मार्ग छोड़के सरकार से सीधी वारता का मार्ग अपनाना चाहिए और अब तो बह अरवर जी लेके भी मुझूदा लोगों से पालिटी के प्रवधिकारियों से बात उपर खक्त पहुचानी चाहिए ऐसी में चाहिए पैट्रोल उनकी अरताल के बारे में गुरू को जाज़ जाड़ करी हैं नहीं मैंने पेपर में बढ़ा था कि प्ट्रोल डीलर एस्सीएशन कल 13 और 14 तारिक को को अरताल करने जा रही है मेरा तो उनकी अद्यक्स मोदे से विनम राग रहे है कि जंता की सुविदा को देखते हुए अरताल अरताल के काम नहीं करें आप कोई बात है तो सरकार से और प्रिसासन से सांधिपूर को बैठकर सवार्थ पूर्वातरों बात करें आप जो जाईज मांगे हैं उनको हम भ